हे गाइस, मेरा नाम है फैज़ल खान और आप सबका स्वागत है Geo khan यूट्यूब चैनल पे। और आज हम डिस्कस करेंगे जियोस्ट्रोफिक करंट्स और यह है आपका Oceanography lecture 18। और geostrophic Current समझने के लिए आपको कुछ बेसिक्स आना बहुत ज़रूरी है। आई होप कि आप Oceanography के लेक्चर्स रेगुलर बेसिस पे देख रहे हैं और क्विज के आंसर आप कर रहे हैं अच्छे से और आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही हैं। geostrophic Current बेसिकली है क्या? It is a balance between, balance between coriolis effect and gravity. So in one line if you want to understand what is the geostrophic current, ये एक बैलेंस के एग्जिस्टेंस को बताता है। किसके किसके बीच में? Coriolis effect and the gravity. आप बोलोगे सर gravity और coriolis effect में किस तरह का बैलेंस हो सकता है और इनकी वजह से कोई सरफेस करंट कैसे जनरेट हो सकती है। यहाँ से आपको वापस जाना पड़ेगा पीछे पास्ट में। कहाँ? कोरियोलिस फोर्स क्या था, ekman transport क्या है और सब ट्रॉपिकल गायर क्या है। ये दोनों चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए और वो किस तरह से रोटेट करता है, किस तरह से इफेक्ट करते हैं चीज़ों को, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर होनी ज़रूरी है in order to understand this geostrophic current. ठीक, चलो स्टार्ट करते हैं इसको अपन। बेसिकली होता क्या है, सबसे पहले अपन कोरियोलिस फोर्स को, coriolis effect को मैं वापस समझा देता हूं आपको। coriolis effect बेसिकली था क्या कि अगर अपनी अर्थ रोटेट कर रही है उसकी वजह से एक फोर्स या एक इफेक्ट एक्सपीरियंस किया जाता है। किसके द्वारा? जो ऑब्जेक्ट मूव करते हैं। ठीक है, मान लो कि कोई ऑब्जेक्ट है और ये मूविंग स्टेट में है, ठीक है, अपनी अर्थ है वो क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, किधर से किधर, वेस्ट टू ईस्ट। और ये कोई ऑब्जेक्ट है जो इस रोटेटिंग अर्थ सिस्टम में इस जगह से इस जगह जा रहा है। ठीक है, एक केस ये था और same person is going from this place to this place. तो अपन ने बोला था coriolis effect जो है वो लेटीट्यूडनल वेरिएशन के ऊपर डिपेंड करता है। आप ईस्ट टू वेस्ट जाते हो एक सिंगल लेटीट्यूड के ऊपर, तब आपके ऊपर coriolis effect है उसका कोई खास इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जब आप इक्वेटर से नॉर्थ पोल की तरफ या इक्वेटर से साउथ पोल की तरफ जाते हो तब वहाँ पे आपको अप्रिशिएबल अमाउंट में coriolis effect है वो एक्सपीरियंस होएगा। ठीक है, अब coriolis effect बेसिकली कर क्या रहा था कि कोई ऑब्जेक्ट है वो यहाँ से यहाँ आना चाह रहा है, ठीक है, और इसका ये स्ट्रेट पाथ था, ये इंटेंडेड पाथ है। तो इस ऑब्जेक्ट के लिए अपन देखेंगे तो यहाँ पे इसका ये राइट साइड है और ये इसका लेफ्ट साइड है। तो ये जो मूविंग ऑब्जेक्ट है ये अपने इंटेंडेड पाथ से राइट हैंड साइड की तरफ एक कर्व्ड पाथ को फॉलो करेगा। किसके वजह से? coriolis effect की वजह से। और इसको डिटेल में समझना है तो आप Oceanography lecture 13 देख लें कि ये एग्जैक्टली होता कैसे है, क्यों हो रहा है ऐसा। ठीक है, फिर अपन ने बात करी थी ekman transport की।
ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। आप Oceanography lecture 14 या 15 देख लीजिएगा, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे अपने को समझना है geostrophic currents, ठीक है। यहाँ पे अपन ने बोला था कि मान लो कि ये हमारा एक कॉन्टिनेंट है और ये हमारा दूसरा कॉन्टिनेंट है और ये हमारा एक हाइपोथेटिकल इक्वेटर है, ठीक है। ये एक हाइपोथेटिकल केस ले रहे हैं। अब हाइपोथेटिकल केस में अपन क्या करते हैं, आइडियल कंडीशंस की बात करते हैं, ठीक है। तो ये एक सरफेस करंट है वो जनरेट हो गया ड्यू टू ट्रेड विंड्स, और ये इस कॉन्टिनेंट को क्रॉस नहीं कर पाएगा। क्यों? ये अपन जैसे जब ओशनिक वेव्स पढ़ेंगे ना, उसमें अपन एक वेव ब्रेकिंग फिनोमिना पढ़ेंगे। उसमें क्या होता है कि वेव हाइट और वेव लेंथ के बीच में एक फिक्स्ड रेशियो होता है, तब तक ही वेव है वो अपने आप को सर्वाइव कर पाती है या, अ, अपनी जो इस तरह की स्टेट है उसको, अ, रख पाती है। अगर वेव हाइट और वेव जो वेव लेंथ है उसका वो जो पर्टिकुलर रेशियो है उससे जैसे क्रॉस होगा तो ये वेव है वो ब्रेक हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे है कि कॉन्टिनेंट्स की थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा है और वेव्स की जो हाइट है उनकी वेवलेंथ है वो कंपैरेटिवली कम है, तो उसकी वजह से ये जो वेव्स आएंगे, जो सरफेस करंट जनरेट होगा, ये कभी भी आपके कॉन्टिनेंट्स को क्रॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब क्रॉस नहीं कर पाएगा तो it has to deviate itself. जैसे इस तरफ भी अपने पास में क्या होगा, एक सरफेस करंट आ रहा होगा, तो ये जब डेविएट करेगा तो ऊपर आपके क्या है, प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज है, और प्रिवेलिंग वेस्टर्लीज की वजह से आपके क्या होगा, ये जो सरफेस करंट जनरेट होगा ये इन्फ्लुएंस में आकर के इस तरफ जाना चालू कर देगा। अब देखो यहाँ पे जैसे जैसे इक्वेटर से दूर जाएंगे वैसे वैसे coriolis effect है उसको प्रोमिनेंट होता चला जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से ये सब ट्रॉपिकल गायर फॉर्म हो गया, ये पूरी प्रोसेस मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। ये ब-, कुछ नहीं करेगा, टाइम कंज्यूम करेगा। अब यहाँ पे coriolis effect और कॉन्टिनेंट्स के डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से आपका सब ट्रॉपिकल गायर बन गया। अब यहाँ पे पॉइंट ये है कि ये सब जो सरफेस करंट जो, अ, जनरेट हो रही हैं, जो मूव कर रही हैं इक्वेटर से दूर पोलर रीजन की तरफ, ये वेस्टर्न बाउंड्री करंट अपन ने इनको बोला था। अब इनका अपन राइट हैंड साइड देखेंगे तो ये इस तरह से है, मान लो कि आप यहाँ खड़े हैं, ठीक है, और नदर्न हेमिस्फीयर में है, तो ये आपका राइट और ये आपका लेफ्ट है। अब ये जो सरफेस करंट जा रही है इसके ऊपर ekman transport लगेगा। Ekman transport से होगा क्या है कि ये इस डायरेक्शन में जा रहा है तो ये किधर डेविएट होगा, अपने राइट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में डेविएट हो गया। अब इसकी वजह से ये जो सरफेस करंट आ रहा था ये भी ekman transport की वजह से किधर डेविएट होगा, राइट हैंड साइड में। मान लो कि आप यहाँ खड़े हैं और ये आपका राइट हैंड साइड है और ये आपका लेफ्ट है, तो राइट हैंड साइड में ekman transport की वजह से क्या हो गया, वाटर है वो मूव होना चालू हो गया। अब अपने को पता है कि ये वेस्टर्न बाउंड्री करंट है और ये ईस्टर्न बाउंड्री करंट है। अब western boundary currents are the stronger, faster, shallow, deeper and the narrower, मतलब ये सब बोला जाता है। वेस्टर्न इंटेंसिफिकेशन जब अपन पढ़ेंगे तो आपको ये बेटर समझ में आएगा। यहाँ पे अपन क्या बोल रहे हैं कि वेस्टर्न बाउंड्री करंट जो है ये आपकी फास्टर है, डीपर है एंड नेरोवर है।
ठीक है। और जो आपकी ईस्टर्न बाउंड्री करंट है ये आपकी क्या है, स्लोवर है, सेलोवर है और आपकी, अ, ब्रॉडर है, ठीक है, ब्रॉडर है। तो इसकी वजह से होगा क्या है कि ये आपकी स्लो मूविंग है और ये आपकी फास्ट मूविंग है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि ये एक वाटर मास इधर से इधर आ रहा होगा और ये वाटर मास इधर से इधर आ रहा होगा। दोनों जब आएँगे तो दोनों के बीच में क्या होगा, कन्वर्जेंस होगा। अब कन्वर्जेंस होगा तो दोनों की वजह से क्या होगा, एक वाटर मास इधर से आ रहा है, दूसरा इधर से आ रहा है, दोनों के बीच में कन्वर्जेंस हुआ तो क्या होगा, एक पहाड़ बन जाएगा वाटर का, ठीक है। तो यहाँ पे अपने को क्या मिलेगी, एक हिल ऑफ वाटर। और इस हिल ऑफ वाटर की जो हाइट है वो कितनी है, as much as 2 metre, 2 metre से ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। 2 मीटर की हाइट है वो वाटर के कन्वर्जेंस की वजह से बन जाएगी। आपको समझ में आ रहा है ना कि ये किस तरह से ekman transport की वजह से इधर आ रहा है और ये किस वजह से इधर आ रहा है। ये चीज़ समझ में आ गई तो अब आपसे आपको आराम से ये स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा कि geostrophic current is the balance between the coriolis effect and the gravity. कैसे, अब इसको समझो। अब जैसे ये एक माउंटेन ऑफ वाटर बना या हिल ऑफ वाटर बनी due to the convergence of the water masses in at the centre of the subtropical gyre, इसकी वजह से क्या होगा, जैसे ही हिल बनेगी आपकी gravity है वो काम करना चालू कर देगी। gravity क्या करेगी, जो हिल की फॉर्म में वाटर है उसको वापस डाउन हिल लाने की कोशिश करेगी। तो gravity की वजह से क्या होगा, ये वाटर है वो वापस डाउन हिल आने की कोशिश करेगा। अब जैसे ही वाटर डाउन हिल आने की कोशिश करेगा तो मूविंग ऑब्जेक्ट्स के ऊपर वापस क्या लगेगा, कोरियोलिस फोर्स लगेगा। अब ये जो कोरियोलिस फोर्स है यहाँ पे ये डाउन हिल आने की कोशिश करेगा तो कोरियोलिस फोर्स क्या करेगा, ये जैसे आपका राइट है या आपका लेफ्ट है तो इसको क्या करेगा, राइट हैंड साइड की तरफ डेविएट करेगा। समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे ये वापस इसको हिल की फॉर्म में ले जाएगा क्योंकि वाटर इधर से इधर आ रहा है। तो अब कोरियोलिस फोर्स इसको इधर ले जा रहा है, gravity इसको इधर लेके आ रही है। तो अब जैसे ही दोनों के बीच में बैलेंस बैठेगा तो एक आपका नया वाटर करंट निकल के आएगा जिसको अपन क्या बोलेंगे, geostrophic Current. यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए, ये आपका एक सर्कुलर पाथ में वाटर करंट है वो निकल के आएगा जिसको आप क्या बोलते हैं, geostrophic Current. तो आपका geostrophic Current बेसिकली है क्या, it is showing the balance between the coriolis effect and the gravity. आपसे नेट के एग्जाम में 4 नंबर का क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है ऑलरेडी कि आपकी जो geostrophic Current है ये किसके किसके बीच में बैलेंस को एक बताती हैं। जैसे ekman transport में या एकमान स्पाइरल में अपन ने बात करी थी कि वो आपके frictional processes in the ocean and the coriolis effect के बीच में बैलेंस को बताता है। इसी तरीके से geostrophic Current है वो आपका balance between the coriolis effect and gravity को बताता है। अब इसको मैं आपको कंप्यूटर जनरेटेड जो डायग्राम्स है उनसे समझाता हूँ, उससे भी आपको थोड़ा सा बेटर आइडिया हो जाएगा। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा, उससे और समझ लेते हैं अपन, ठीक है। सो, एक बार रिवाइज कर लो फटाफट, ekman transport क्या था, एकमान स्पाइरल क्या था, कोरियोलिस फोर्स क्या था, ये सारी चीज़ें आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिए ताकि आपको एक बेटर आइडिया हो जाए।
आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि कोरियोलिस फोर्स
और gravity के बीच में जैसे ही एक बैलेंस एग्जिस्ट करेगा, अपने को एक नया करंट देखने को मिलेगा जिसको अपन geostrophic Current बोलते हैं, और ये सब ट्रॉपिकल गायर के बीच में ही होगा। और मेन बात यह है कि ये सब ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस की वजह से फॉर्म होता है, और वो कैसे होता है वो सारी चीज़ मैं आपको आराम से डिस्कस कर चुका हूँ वाइट बोर्ड पे। यहाँ पे आप समझिए कि ये हमारा जीरो डिग्री लेटीट्यूड है, ये हमारा थर्टी डिग्री लेटीट्यूड है और ये सिक्सटी डिग्री लेटीट्यूड है, और इसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक सब ट्रॉपिकल गायर है। इसका लेटीट्यूडनल वेरिएशन की बात करें तो ये जीरो से सिक्सटी डिग्री लेटीट्यूड में फैला हुआ रहता है, और इसका जो सेंटर है वो ऑलमोस्ट थर्टी डिग्री लेटीट्यूड के साथ कोइंसाइड करता है। इसी की वजह से एक सब ट्रॉपिकल गायर का नाम सब ट्रॉपिकल गायर है, ठीक है। और ये जो गायर बेसिकली है क्या, एक large moving loop of water है जिसको अपन गायर बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपने, जैसे मैंने अभी आपको बताया व्हाइट बोर्ड पे कि जो ईस्टर्न बाउंड्री करंट्स हैं ये ब्रॉडर हैं, स्लोअर हैं और सेलोवर हैं, और जो आपकी, अ, ईस्ट वेस्टर्न बाउंड्री करंट्स हैं ये आपकी फास्टर हैं, नैरोवर हैं एंड डीपर हैं। ये होता क्यों है? ये वेस्टर्न इंटेंसिफिकेशन की वजह से होता है, जिसको अपन आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो नेक्स्ट video lecture होगा उसके अंदर अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, ये वाटर मास है वो आपका लो लेटीट्यूड से हाई लेटीट्यूड की तरफ मूव कर रहा है, और ये जो वाटर मास है ये आपका हाई लेटीट्यूड से लो लेटीट्यूड की तरफ मूव कर रहा है। तो यहाँ पे अगर आपको खड़ा कर दें, ये जो कर्सर है इसको देखते रहिए, अगर यहाँ पे आपको खड़ा कर दें तो आपका राइट हैंड साइड किधर होगा, इसकी तरफ, ठीक है। और जब आपको यहाँ खड़ा कर दें इस करंट के रेस्पेक्ट में, तो आपका राइट हैंड साइड किधर होगा, इस तरफ। आप कर्सर के मूवमेंट को देखते रहिए, इस तरफ होगा। तो ekman transport की वजह से क्या होगा, आपका वाटर है वो इधर आएगा, और ekman transport की वजह से ईस्टर्न बाउंड्री का करंट जो वाटर है वो भी इधर आएगा, और दोनों की वजह से क्या होगा, कन्वर्जेंस होगा। और जब दोनों कन्वर्ज करेंगे तो एक हिल ऑफ वाटर बनेगी, जिसकी हाइट है वो कितनी हो सकती है, as much as high as two metre, ठीक है। अब दो मीटर की आपने क्या करा, एक हिल बना दी with in the sub tropical gyre. अब सब ट्रॉपिकल गायर में जैसे आपने हिल बनाई, इसकी वजह से होगा क्या, देखो यहाँ पे अब gravity की वजह से ये डाउन हिल क्या करेगा, वाटर आने की कोशिश करेगा, ठीक है। Gravity वाटर को क्या कर रही है, इधर नीचे की तरफ ला रही है, लेकिन ये जैसे ही वाटर मूव करेगा तो इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, gravity के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में, या अपन यूँ बोले कि जिस तरफ वाटर मूव कर रहा है उसके परपेंडिकुलर coriolis फोर्स काम करेगा। तो coriolis फोर्स जो है वो इस वाटर मास को इधर लेके जाने की कोशिश करेगा, और gravity का जो वाटर है वो इसको इधर लाने की कोशिश करेगा। तो इसकी वजह से क्या होगा, दोनों के बीच में जब बैलेंस क्रिएट होगा उसकी वजह से एक geostrophic Current जनरेट होगा या एक वाटर करंट जनरेट होगा, जिसको अपन क्या बोलते हैं, Actual path of geostrophic flow, ये, ये जो एक्चुअल पाथ है और ये आपका आइडियल केस में है, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये ध्यान में रखना है कि जियोस्ट्रोफिक जो करंट है ये gravity और coriolis effect के बीच के बैलेंस को इंडिकेट करता है। सब ट्रॉपिकल गायर्स के अंदर मिलेगा, दो मीटर की कम से कम हाइट एक बनती है वाटर मासेस की due to the convergence of the water mass of eastern boundary current and western boundary current. और जब दोनों के बीच में बैलेंस आएगा तो एक नया सर्कुलर पाथ में या कर्व्ड पाथ में वाटर मास है वो जनरेट होगा, जिसको आप जियोस्ट्रोफिक फ्लो या geostrophic Current बोलते हैं, ठीक है। तो this is all about the geostrophic current. I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। So thank you so much for watching this video lecture and all the very best for your examination.